Hello guys, welcome to our YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि यदि आप भी ग्रेजुएशन पास स्टूडेंट है और आप लोगों को जो यदि प्रोत्साहन योजना के तहत पच्चीस हज़ार नहीं मिला है तो आप उसका स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बहुत बार क्या होता है, अप्लाई करने के बाद जो है कुछ वेरिफिकेशन होना बाकी रह जाता है, जैसे कि फ्रेंड्स यूनिवर्सिटी का वेरिफिकेशन या फिर किसी जो है कागज़ का वेरिफिकेशन। तो फ्रेंड्स, आपको मैं आज सिखाऊंगा कि कैसे आप भी चेक कर सकते हैं कि आपने जो फॉर्म फिल फिलअप किया है उसमें आपका क्या चीज़ वेरिफिकेशन बाकी है जो कि आपके अकाउंट में अभी तक पैसा नहीं आया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप जो स्टेटस को चेक कर सकते हैं, यदि आपने भी फॉर्म फिल किया हुआ है फ्रेंड्स, यहाँ पे प्रोत्साहन योजना का बालिका प्रोत्साहन योजना फ्रेंड्स यहाँ पे जो पच्चीस हज़ार ग्रेजुएशन करने वालों को मिलता है। और यदि आपका भी बैंक अकाउंट में पैसा नहीं आया है तो आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स इस वीडियो को देखने के बाद जो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगी कि आपका जो है प्रोत्साहन राशि आपके बैंक अकाउंट में क्यों नहीं गया है। फ्रेंड्स, उसमें जो है बहुत सारा प्रोसेस होता है, जैसे कि कॉलेज वेरिफिकेशन होता है और भी बहुत सारे प्रोसेस होते हैं जो कि फ्रेंड्स आपको आराम से पता चल जाएंगे कि आपके जो है यहाँ पे आपने जो ऑनलाइन किया था उसमें कौन सा प्रोसेस बाकी है जो कि आपका पैसा आपके बैंक अकाउंट तक नहीं पहुँचा है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड्स, यदि आप भी ऐसे ही और वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियोज़ को शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों मैं बता दूं, ये जो है आपका ग्रेजुएशन का जो है फ्रेंड्स, ये 2019 में जो जो पास किए ग्रेजुएशन का उनके लिए है, 2019 में जो पास किए है उनके लिए प्रोत्साहन योजना का है। आप चाहे तो इससे पहले का भी देख सकते हैं, बट मैं उसके बारे में आप लोगों को बाद में बताऊंगा। तो फ्रेंड्स चलिए बताता हूँ कि कैसे आप भी कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप जो मोबाइल से भी चेक कर सकते हैं, अपने कंप्यूटर से भी चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको अपने मोबाइल से चेक करने के लिए जो है आपको अपने क्रोम पे सबसे पहले आ जानी है। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको कोई भी डेस्कटॉप माई मोड वगैरह ऑन नहीं करनी है। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको सर्च कर लेनी है। मैं आपको एक वेबसाइट का नाम बता रहा हूँ, E D U B T. Friends, यहाँ पे आप E D U B T जैसे ही सर्च करेंगे, यहाँ पे सबसे पहला नंबर वेबसाइट जो है आपका E D U B T dot B H I dot N I C dot in का आ जाएगा, जो कि फ्रेंड्स ई कल्याण का वेबसाइट है। और फ्रेंड्स यदि जो आप कल्याण डायरेक्ट सर्च करेंगे ई कल्याण, तो फ्रेंड्स जो आप इस वेबसाइट तक नहीं पहुंच पाएंगे, क्योंकि फ्रेंड्स मैंने बहुत बार कोशिश किया है कि डायरेक्ट मैं इस वेबसाइट पे आ जाऊं, बट फ्रेंड्स यहाँ पे मैं नहीं आ सकता हूं। इसलिए फ्रेंड्स आपको सर्च ही करना होगा E D U B T. तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं वेबसाइट आ चुका है। सबसे पहला नंबर जो आपको इसके ऊपर क्लिक करनी है। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद जो आपको नीचे की तरफ आनी है। यहाँ पे फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं आपके सामने जो यहाँ पे तीन ऑप्शंस दिखाई देता होगा। यहाँ पे फ्रेंड्स जो फॉर स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन एंड यहाँ पे लिंक वन दिखाई देता होगा mukhyamantri kanya utthan yojana. तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना 2019 के लिए। तो फ्रेंड्स यदि आपने भी आवेदन कर दिया है तो अच्छी बात है, और फ्रेंड्स यदि आपने आवेदन नहीं किया है तो आपको कैसी करनी है तो उसके बारे में बाद में बता दूंगा। अभी फ़िलहाल जान लीजिए फ्रेंड्स कि कैसे आप चेक कर सकते हैं कि आपका कौन सा प्रोसेस होना बाकी है जो कि आपका पैसा आपके बैंक अकाउंट तक नहीं पहुंचा है। तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं लिंक वन, यहाँ पे स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन दिया गया है। आपको लिंक वन या फिर लिंक टू दोनों में से किसी के ऊपर एक बार क्लिक कर लेनी है। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको जो नीचे की तरफ मोबाइल को स्क्रॉल करनी है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको एक ऑप्शन दिखाई देता होगा view view application student of status of student. यहाँ पे फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं view application status of student. तो फ्रेंड्स आपके राइट साइड में दिखाई देता होगा क्लिक here to view, इसके ऊपर आपको क्लिक करनी है। इसके बाद जो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके सामने इस तरीके से ऑप्शंस आ जाएगा। यहाँ पे आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करनी है। यहाँ पे फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो चुनते हैं का ऑप्शन दिखाई देगा। यदि आप आधार नंबर के द्वारा जो सर्च करना चाहते हैं तो आप आधार नंबर के ऊपर क्लिक करेंगे। यदि आप जो अकाउंट नंबर के थ्रू सर्च करना चाहते हैं तो आप अकाउंट नंबर के ऊपर क्लिक करेंगे। मैं आधार नंबर के द्वारा सर्च करना चाहता हूँ तो मैं आधार नंबर के ऊपर क्लिक कर लिया हूँ। इसके बाद जो फ्रेंड्स नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल करनी है। यहाँ पे फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक नंबर टाइप करने के लिए कहा गया है, तो यहाँ पे आपको सर्च करनी है और यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर टाइप कर लेनी है। जिस भी आधार नंबर से जो आप इसमें रजिस्ट्रेशन किए हुए या फिर पहले से ही आवेदन किए हुए। इसके बाद जो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे सर्च के ऊपर क्लिक कर लेनी है। इसके बाद जो फ्रेंड्स आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा और जो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे सर्च के ऊपर क्लिक करनी है। इसके बाद जो फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नीचे में जो फ्रेंड्स सारा चीज़ आ जाएगा आपका फ्रेंड्स रिकॉर्ड। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आपको बहुत सारा ऑप्शंस दिखाई देगा, जैसे कि आपका विश्वविद्यालय कॉलेज का नाम, इसके बाद फ्रेंड्स आपके फादर्स का नाम, इसके बाद फ्रेंड्स आप कौन से क्लास है यहाँ पे वर्ग और आपका जो फ्रेंड्स यहाँ पे जेंडर, इसके बाद डेट ऑफ बर्थ, इसके बाद जो फ्रेंड्स यहाँ पे इसके बाद जो है फ्रेंड्स यहाँ पे बहुत सारा वेरिफिकेशन है, जैसे कि यहाँ पे friends Aadhaar verification, roll number और विषय वेरिफिकेशन, खाता अकाउंट वेरिफिकेशन, विश्वविद्यालय यहाँ पे वेरिफिकेशन, विश्वविद्यालय वेरिफिकेशन थ्री। तो फ्रेंड्स यहाँ से में से आपका पैसा कहाँ अटका हुआ यहाँ पे आप जो है फ्रेंड्स पता कर सकते हैं। तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये जो मैंने किसी का अकाउंट लिया हुआ है तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो भुगतान हो गया, तो फ्रेंड्स यहाँ पे हाँ लिखा हुआ है, इसका मतलब जो पैसे आ चुका है। और फ्रेंड्स यदि आपका पेमेंट अभी तक नहीं आया है तो यहाँ पे जो आपका किसी में जो फ्रेंड्स सत्यापित नहीं होगा या फिर जो फ्रेंड्स किसी में आपका वेरिफिकेशन इन प्रोसेस होगा। यहाँ पे जो फ्रेंड्स यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, वहाँ पे आपका नो का ऑप्शन होगा। जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ हाँ का ऑप्शन है तो वहाँ आपका नो का ऑप्शन होगा।
तो गाइज़ यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, अब मैं इसे इंग्लिश में कर लिया हूँ, आपको अच्छे तरीके से अब समझ में आएगी। तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं करेक्ट करंट स्टेटस का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपको यूनिवर्सिटी का नाम दिखाई देगा, कॉलेज का नाम दिखाई देगा, उसके राइट साइड में स्टूडेंट का नाम, फादर का नाम, इसके बाद फ्रेंड्स कैटेगरी और यहाँ पे जेंडर, इसके बाद डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे फ्रेंड्स जो आपका फाइनलाइज्ड किए है या नहीं। इसके बाद फ्रेंड्स आधार वेरिफिकेशन का ऑप्शन दिखाई देगा। इसके बाद जो roll number and subject updation का ऑप्शन दिखाई देगा। ये सारा चीज़ में से फ्रेंड्स आपका यहाँ पे पेमेंट कहाँ पे होल्ड हो किया हुआ है आप यहाँ से अच्छे तरीके से पता लगा सकते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पे आपका पेमेंट डन हुआ है या नहीं इसके बारे में भी जानकारी ले सकते हैं। तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पे पेमेंट डन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है तो यहाँ पे येस आ रहा है, यानी कि मुझे मेरा पेमेंट मिल गया है। तो भाई होप गाइस इसी तरीके से आप भी पता कर सकते हैं कि आपका पेमेंट कहाँ पे होल्ड हुआ है या फिर जो आपको आपका पेमेंट मिला है या नहीं। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आज की आप लोगों को वीडियो हमें comment करके बताइए। मिलता हूँ ऐसे ही मज़ेदार वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।